इस चीज़ को बजाने वाले बहुत कम है और लोग कम जानते है और मैं आप लोगों को ये बताना चाहता हूँ जो ये कला है न इसको जिंदा रखो कलाकार को प्यार दो उसका समान करो उनका आम आदर करो उनको बुलाओ ताकि यह संगित चलता रहे फैलता रहे दुनिया में इसका नाम रो सनो हमें भी कोई स्टेट भी ले कलाकार को कैंस्ट हर शोपत जूलिया इस नाजस्थानी बाक पर किर को उनके तुम इस भी ब्यावा कर दो की इस ने वारी कि अप़र पर किर दो सूर कर के लिए फिडिक्सश्द गावार जे रख भी झाप्पफ ट्रॉशन, आज रविद पहांने कि अख्जाद ता बेच्थ आद उनक यह कि पर्तम गूरू को बंदना दिती आज गनेस तिर्ती सिनु लुषर्धा मेरे कारज करे अनेक। जै हूँ फुर्षधी माता गूरू पीरुसताथ पीर बाबासब का व्लाकर मालिक। यह राजस्तान के मस्क है और पहले हमारे दादा जी बताते थे चेला राम जी जूलिया उसके बाद में अंग्रेज जूलिया उसके बाद में मेरा नंबर शौपत जूलिया हमारे जैसे जैसे उम्मर बर्ति गई जैसे परिवार ने उस संगीत में बोला कर अगर आप अगर आप पड़ोगे तो यह संगीत सीख नहीं पाओगे क्यों लोग दुनिया दर क्या आजकल पैसन आओ गया जिन स्की पैंट पैंड़ा शैल्ट पैंड़ा चसमा लगाना यह आ अबने लोको को अच्छे कला कर अच्छी सुंदरता है अच्छा गाने बाडे क्या बात है क्या नाम है उनका Describing it as purely a saas का खेल, Shopaj Julia is honouring the legacies of his grandfather, father and especially his bade bhai sahab, his guru who taught him the intricacies of this unique instrument इसको मस्क बोलते हैं इंदी में और राजस्थानी में बेन और इंगलीज में बेक पेपर बतातो आपो खोल किया है कुछ नहीं यह रखो यह रखो आर पाए बिलकुल यह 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 रखो यह रखो यह रखो यह रखो यह रखो आजसे त्यार करा हुआ है जैसे इंगलीज बोलते है रीड यह रखो बता बोलते है बास का बास माने बैंद तो और बास का उसको मेह बादेब लखो यह रखो बास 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 प्रेगन सेतृ कम्स्तरी जाम आबनोस इन फोम्सिक आफ एसमें नेल खर्जास्थन वेस्टमीं। और अठराक कंट . इंडिया इंस्टूमें था नेस्टूमन रेस्टूम्टित्स मशक , मशक बीन , बीन बाजय चुट्टूभर्वूद्टूट का अ मशकी। इंसल आम मशक थाऊट इंस्टूम्ट इंस्किम बाख्ड कर्याभकृ। कि यह मार राजस्तान का है राजा महाराजा कुछ टेम का यह संगीत है और यह मसक बोलते हैं क्योंकि मसक इंदी में बोलते हैं मसक राजस्तानी में मसक बोलते हैं यह पानी के बावड़ी बोलते हैं जो इसमे पानी परके उन्थों चलती थे हैं लंबे लंबे समय से चलते है पानी बरके यह लेदर है वक्रिय का प्यूर कि इसको अच्छी तरह दो के और सुका के उसके बाद में इसकी शिलाई होती है और शिलाई होने के बाद में इसको हम त्यार करते हैं खुद घर पर ही खुद कि इसको बजाते हैं तो इसको बजाने के बाद में इसको देख रेक्ते के लीक नहों बजसले को हनकारी नहों यहीं gustanti नहोंसे होता ने जैसे दिल में अगर दुखता हो कहीं तो इस और रहly के बजादे के इसको शुर्मों आना ऊपछी को प्रैक्टीस करते हैं अच् इशेकर भी मारी तो में है वजया well did the time दिंगने में यह तैसको बजाय करें देखो किया चीजी और के के शिपर रहे we वंकि इसमें कोई हावा तो में कोय private दलो और बढैकर बेज़ाइगे बस तैaron packing साहती है सबसे पहले हमें कुद को आनद आता है क्योंकि हमें आनद इसलिए आता है कि हम दिल से बजाते हैं जो किसी ने कहा है कि अगर दिल से अगर पत्र को भी पूजोगा ना तो बूसको में भवान मिलता है यह हमें बहुत अच्छा लगता है बजाने में और आनद आता है बजाने में और इसकी खार्षित क्या है कि दुख वाली बात भी होती है कि दुख रहता हैं, दुख भाली बाते शी होती है, इस ते बजाने से यजो यह पेपड़ होते है Hill Turkey यह कमजूर हो जाता है और सांस जी वहमारी हो जती ही और अगर इसको आम गुटय यह तो नाख से खुण बतार हो जाया इस चीज़ को बजाने वाले बहुत कम है और लोग कम जानते हैं और मैं आप लोगों को ये बताना चाहता हूँ जो ये कला है ना इसको जिंदा रखो कला कार को प्यार दो उसका समान करो उनका आम आदर करो उनको बुलाओ ता कि ये संगित तलता रहें पहलता रहें दुनिया में इसका नाम रो सनो हमें भी कोई स्थेट भी ले कला कारगो Shopat Julia is carrying forward the legacy of his forefathers and keeping the art of the traditional Indian backpipe alive but folk artists across the country need community and institutional support so that these art forms can survive This is art and this is medical Now this is what you would call a truly fabulous story Hi everyone I'm Sanjoy Roy with Teamwork Arts and that was Shopat Julia with his backpipe literally breathing life into the idiom ending on a high note and bringing I Believe Art Matters book edition presented by the Sheila Kanoria Foundation to a close Shopat Julia is from the Laulamandi district based in the state of Rajasthan, India and he's been learning the craft of the mashak since the age of 16 describing it as a saas ka khel or a play of breath the tremendously talented artist carries forth the legacy of his grandfather and father who also played the backpipe For him, the mashak holds a special place in his heart and he describes the experience of playing the instrument as pure anand or bliss He's performed several times at the iconic Jaipur Larcha Festival and has also enchanted audiences in Mumbai, Bangalore, Tamil Nadu, Pune and Nagpur and of course performed at Rashtapati Bhawan the residence of the President of the Republic of India His most cherished tune is Kesaria Balam a song of welcome that evokes the memory of Rajasthan in the hearts of music lovers around the world I Believe Art Matters folk edition aims to lend its support to folk art and its practitioners by providing them a platform to showcase their talent through active community engagement and encouragement Join me in giving folk art the love and strength it deserves by clicking on the line in our description because every view matters